कृषि कानूनों को नहीं समझा पाए तो कृषि मंत्री ने दिया इस्तीफा। बात हो रही है किसानों की संसद की, क्योंकि जिस तरीके से पिछले आठ महीने से किसान आंदोलन चल रहा है और पिछले आठ महीने से दिल्ली के यानी लगभग सभी सीमाओं पे जहां किसान बैठे हुए हैं, और अब 26 जनवरी के बाद अगर बात कर ली जाए तो एक भी दौर की वार्ता नहीं हुई है किसान और केंद्र सरकार के बीच में। हालांकि कृषि मंत्री ने पेचकश भी की थी। खैर, अभी जो हम बात कर रहे हैं वो है कि कृषि मंत्री तीनों बिलों को नहीं समझा पाए तो उन्होंने दिया इस्तीफा। आपको बता दें कि जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि किसानों ने एक अपनी खुद की संसद भी चलानी जो है शुरू कर दी है। ठीक जंतर मंतर पर कल जहां किसानों की जब संसद लगी तो उसमें जो कृषि मंत्री थे रणवीर सिंह, उनको कृषि मंत्री बनाया गया और वो उन्होंने अपनी तरफ से पूरा प्रयास किया कि भाई वो जो तीनों कृषि बिल है वो किसानों को बढ़िया तरीके से समझा सके, लेकिन वो तीनों कृषि बिल ढंग से नहीं समझा पाए और उसके बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अब कहीं ना कहीं इस्तीफे से ये अटकलें लगाई जा रही हैं या फिर एक सरकार को चेताने की कोशिश है या कृषि मंत्री को भी एक साफ-साफ ये चुनौती दी जा रही है कि अगर आप हमें ये तीनों कृषि कानून नहीं समझा सकते तो आप भी अपने पद से इस्तीफा दे दीजिए। अगर बात कर ली जाए कृषि मंत्री की तो कृषि मंत्री, केंद्रीय कृषि मंत्री की, तो नरेंद्र सिंह तोमर ने फिर से पेचकश तो हालांकि किसानों से की है बातचीत करने की, लेकिन उन्होंने एक कंडीशन, एक टर्म रख दी जिसके बाद उन्होंने कहा कि तीनों कृषि बिलों को रद्द करने के अलावा अगर कोई और कोई विकल्प हो तो किसान संगठन सरकार से बात करें। लेकिन किसान संगठनों ने जो उनके नेता हैं उन्होंने किसानों से, उन्होंने सरकार से बात करने से साफ-साफ मना कर दिया, नकार दिया। उनका कहना है कि अगर सरकार को बात हमसे करनी है तो बिना कोई टर्म एंड कंडीशन, बिना किसी यानी नियम और शर्त के हम बातचीत करने के लिए राजी हैं। अब देखने वाली बात ये रहेगी कि आखिर ये आंदोलन जो पिछले आठ महीने से ज़्यादा का समय हो चुका है, आखिर ये कब तक आखिर केंद्र सरकार और किसान संगठनों के बीच में वार्ता जो है वो होती है और कितनी जल्दी से जल्दी ये जो आंदोलन है ये ख़त्म हो जाता है। क्योंकि अगर बात कर लिए दिल्ली की तो जो वहाँ का व्यापारी मंडल है वो भी खासा परेशान दिखने को मिल रहा है और दो दिन पहले ही उन्होंने रोड मार्च भी निकाला था, जिन्होंने कहा था कि दिल्ली की सीमाएं बंद है और जिसकी वजह से उन्हें खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। लेकिन अब देखने वाली बात ये रहेगी, क्योंकि किसानों का एक तरफ कहना है कि हम लड़ाई आधी से ज़्यादा जीत चुके हैं, बस ऐलान होना बाकी है, लेकिन सरकार पर अभी तक ऐसा कोई असर देखने को नहीं मिल रहा। सरकार अपनी उन्हीं मांगों पर अड़िग है, किसान अपनी उन्हीं मांगों पर अड़िग है। देखते हैं कौन नम होगा और किसकी मतलब बात जो है वो अटल रहेगी। क्या सरकार इन तीनों कृषि बिलों को वापसी लेगी या किसान संगठन इसमें कुछ सहमति करके वापसी जाएंगे। कैमरा पर्सन अमित के साथ Anurag Mishra, ACP network.